Doston Ye Hai 2023 TVS Apache RTR 160 4v और आज इस वीडियो में हम इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे, इसकी on road price, price, mileage, feature, specs, कौन कौन से फीचर्स के साथ आती है, देखने में ये कैसी लगती है और क्यों है ये फेवरेट आप जैसे लोगों की। तो पूरा वीडियो कंप्लीटली वॉच कीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं atul dwivedi, आप देख रहे हैं indigenuine auto YouTube channel. दोस्तों बिना किसी विलंब के आइए करते हैं प्रारंभ। दोस्तों शुरू करता हूं मैं इसकी लुक्स और डिज़ाइन से। तो आप जैसा कि ओवरऑल इस बाइक को देख सकते हैं, ये दोस्तों ये आपको देखने को मिलेगी characteristics of a street sports naked bike के साथ में। फ्रंट में यहाँ पे आपको एलईडी डीआरएस मिल जाते हैं जिनकी शेप को चेंज किया गया है। पहले जब ये बी एस फोर में लॉन्च हुई थी उसके कंपैरिजन में, क्योंकि कई सारे लोगों को वो पसंद नहीं आ रहे थे जो कि एलईडी शेप में आईब्रोज शेप कुछ टाइप में वैसे दिए गए थे बूमरैंग स्टाइल में, जैसे कि आप यहाँ पे अभी ऊपर इसके नज़र डाल रहे हैं, पर वो चेंज करके अब कुछ ऐसा दे दिया गया है। ये भी बैटमैन टाइप में स्टाइलिश लगता है। ऑल एलईडी हेडलैम्प यहाँ पे मिल जाएगी, टर्न सिग्नल इंडिकेटर्स बल्ब मिलते हैं, अच्छी क्वालिटी के मिलेंगे। Fit quality fit finish front से बेहतरीन है। नीचे इसका मडगार्ड देख सकते हैं, टीवीएस रेसिंग की ब्रांडिंग मिल जाएगी और उसी के साथ इसकी डिज़ाइनिंग भी काफ़ी एजी बनाई गई है, शार्प रखी गई है। अगर आप इसके टैंक पे नज़र डालेंगे दोस्तों तो टीवीएस का लोगो मिल जाएगा और जो इसका टैंक काउल है वो पूरा आगे इसके देखेंगे तो सस्पेंशंस के पास तक में आता है और स्टिकर्स का, रेसिंग स्टिकर्स का इस पे यूज़ किया गया है। मिनिमलिस्टिक स्टिकर्स हैं पर देखने में बहुत प्यारी लगती है मुझे। अगर आप इसका टैंक देखेंगे दोस्तों तो पर्सनली अगर मैं बात करता हूं तो दूर से ये उतना ज़्यादा मस्कुलर नहीं लगेगा। जब आप इसके ऊपर पर बैठते हैं, एक बार जब बाइक के कॉकपिट पे बैठते हैं आप राइड करने के लिए इसको, तो आपको इसके टैंक की जो मस्कुलरिटी है, जो बिल्ड है, वो फील होती है और ये बैठने के बाद आपको पता चलेगा। जब आप इसको राइड करेंगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से आप इसको राइड कर पाएंगे और आपका जो थाई सपोर्ट होने वाला है, चिपक जाता है आपका पैर, वो मस्त पॉस्चर ये प्रोवाइड करके देती है। साइड पैनल्स पे अपाची लिखा गया है, पीछे देखेंगे तो R T R one sixty four V लिखा गया है। कौन कौन फैन है comment करके ज़रूर बताइएगा। आपको अगर अच्छी लगती है फोर वी या फिर आपको कौन सी बाइक अच्छी लगती है comment करके आप जल्दी से बताइए ना, जानना है हमको, कम ऑन। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पीछे देखेंगे तो ऑल एलईडी टेल लैम्प मिल जाएगी यहाँ पे और ये जो टर्न सिग्नल इंडिकेटर्स हैं दोस्तों अभी भी बल्ब ही हैं, हालांकि इनको अपग्रेड करके यहाँ पे एलईडी अगर दे देते तो भाई बहुत अच्छी बात होती, क्योंकि टन्स ऑफ फीचर्स अब टीवीएस प्रोवाइड करने लगी है, तो जो बची कुची कसर है उसको भी पूरा कर ही दो। अब चलिए हम बढ़ते हैं इसके स्पेसिफिकेशंस की तरफ। तो यहाँ पे फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशंस देखने को मिल जाएंगे।
और ये जो बाइक है दोस्तों, यहाँ पे आपको जो एलॉय व्हील्स मिलते हैं वो रेड कलर में मिलेंगे। काफ़ी ज़्यादा ये मतलब हाई कॉन्ट्रास्ट वाला रेड कलर है, तो दूर से ही देख करके आपको फील होगा। और यहाँ पे अगर मैं टायर साइज की बात करता हूँ तो 90 बाई 90 17 इंच का फ्रंट व्हील है, ट्यूबलेस टायर के साथ ये बाइक आती है। जो ब्रेक्स दिया गया है दोस्तों वो फ्रंट में आपको डिस्क मिल जाएगा जिसकी साइज है 270 मिलीमीटर की डाया पेटल डिस्क मिल जाती है। चलिए बढ़ते हैं रियर की तरफ। रियर में आपको 130 मिलीमीटर का ड्रम ब्रेक मिलेगा और अगर आप इसका डिस्क लेंगे तो यहाँ पे पेटल डिस्क 200 मिलीमीटर की मिल जाएगी। पेटल डिस्क से फ़ायदा ये होता है कि आपकी बाइक ब्रेकिंग के दौरान हीट कम करती है ब्रेक्स, और ब्रेक्स आपके काफ़ी प्रॉपर उसमें लगते हैं। और अगर मैं रेयर टायर साइज की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको 110 बाई 80 17 इंच का व्हील मिलेगा। प्लस आपके पास ऑप्शन है 130 सेक्शन बाई 70 17 इंच, और ये जो है आपके रेडियल टाइप टायर मिलने वाले हैं जो कि स्टैंडर्ड डिस्क में आते हैं। यानी अगर आप डिस्क ब्रेक के लिए जाएंगे तो 130 मिलीमीटर मिलेगा और अगर आप इसके स्टैंडर्ड ड्रम के लिए जाते हैं तो 110 मिलीमीटर मिलने वाला है। और एक चीज़ और है कि आपको स्टैंडर्ड जो ड्रम पीछे है उसमें 2-4 किलोमीटर एक्स्ट्रा माइलेज मिलेगी क्योंकि उसका टायर प्रोफाइल पतला है। अब चलिए हम बढ़ते हैं इसके डायमेंशंस की तरफ और इसके कमाल के फीचर्स की तरफ। तो सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे एक जीटीटी मिल जाएगी और ये जो जीटीटी है दोस्तों इससे फ़ायदा होने वाला है आपका ट्रैफिक में। जब आप इस बाइक को ट्रैफिक में राइड करेंगे तो वहाँ पे आपको गियर जो है वो लगा दीजिए फर्स्ट या सेकंड, और वहाँ पे एक्सेलरेट करने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी बाइक धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ती रहेगी। उसी के साथ ये राइड मोड्स के साथ आती है, डिफरेंट राइड मोड्स यहाँ पे मिलने वाले हैं और इस बार तो यहाँ पे एडजस्टेबल लीवर्स भी ऐड कर दिए गए हैं इसके ब्रेक्स में अगर आप इसका स्पेशल एडिशन लेते हैं, क्योंकि उसकी प्राइस थोड़ा ज़्यादा आपको मिल जाती है। अब मैं बात करता हूं दोस्तों इसके डायमेंशंस की, तो यहाँ पे लेंथ मिलने वाली है 2035 मिलीमीटर की, विड्थ है 790 मिलीमीटर की और हाइट यहाँ पे 1050 मिलीमीटर की मिल जाएगी। विदाउट वाइज़र लेते हैं, इसमें वाइज़र एक एक्सेसरीज के रूप में आता है, आप उसको भी ले सकते हैं। और यहाँ पे कर्व वेट मिल जाएगा 146 केजी का इसके अगर आप स्टैंडर्ड डिस्क एडिशन को लेते हैं, और 144 केजी अगर आप ड्रम को लेते हैं। 800 मिलीमीटर की सीट हाइट है, यानी 5'4 वाले बंदे भी आराम से इसको चला सकते हैं। व्हील बेस 1357 मिलीमीटर्स का है। और दोस्तों स्विच क्वालिटी स्विच फिनिश की बात करता हूं तो काफ़ी डिसेंट यहाँ पे स्विच क्वालिटी स्विच फिनिश मिल जाएंगी। लेफ्ट साइड में pass switch, upper dipper switch, turn signal indicator switch, plus उसी के साथ आपको information, gear position indicator, low fuel warning, fuel indicator, speedometer, RPM meter, और आपको यहाँ पे लैप टाइमर वगैरह भी देखने को मिल जाएगा। साथ ही आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं क्योंकि अगर आप ब्लूटूथ एडिशन लेंगे तो वो आपकी स्मार्ट एक्स कनेक्ट टेक्नोलॉजी के साथ आती है, तो वहाँ पे आपको कई सारे जो है फीचर्स मिल जाते हैं, जैसा कि ईमेल, नोटिफिकेशन, कॉल, मैसेजेस, ये सारी इन्फॉर्मेशंस मिल जाएंगी। तो अब बढ़ते हैं दोस्तों हम इनके कमाल के फीचर्स की तरफ और मैं डिफरेंसेस बताता हूं आपको राइड मोड्स में क्या-क्या मिलते हैं, तो वो आपको मैं परफॉर्मेंस में बताता हूं।
जो यहाँ पे इंजन दिया गया है दोस्तों वही इसकी जान है, इसका हार्ट है और किसी भी बाइक का हार्ट इसका इंजन ही होता है। तो यहाँ पे 159.7 सीसी का S I four stroke oil cooled S O S C fuel injection engine मिलने वाला है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 17.55 पी एस की एट 9250 आर पी एम पर वो स्पोर्ट मोड में, क्योंकि यहाँ पे आपको स्पोर्ट एक अलग मोड मिलता है और अर्बन और रेन मोड दो अलग मिल जाते हैं। वहीं अगर आप अर्बन और रेन मोड में देखेंगे तो वहाँ पे आपको जो मैक्स पावर मिलने वाली है वो मिलने वाली है 15.64 पी एस की एट 8600 आरपीएम। मैक्सिमम टॉर्क की बात करता हूँ तो स्पोर्ट्स में मिलेगा 14.73 न्यूटन मीटर का एट 7250 आरपीएम। अर्बन और रेन मोड में मिलने वाला है 14.14 न्यूटन मीटर का एट 7250 आरपीएम। अब मैं आपसे मोटा मोटा डिफरेंस बता देता हूँ कि स्पोर्ट और अर्बन में तो आपको समझ में आ रहा है कि स्पोर्ट में ज़्यादा पावर है, अर्बन और रेन में कम है। पर अर्बन और रेन मोड में डिफरेंस ये है कि यहाँ पे अगर आप अर्बन में राइड करेंगे तो आपका एबीएस थोड़ा कम काम करेगा रेन के कंपैरिजन में, क्योंकि रेन में स्किड करने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो बाइक का एबीएस जो है वो स्किड ना करे आपकी बाइक, इस वजह से ज़्यादा काम करेगा, यानी ब्रेकिंग आपकी थोड़ा स्लो होगी रेन में और अर्बन में ज़्यादा होगी। स्पोर्ट्स में सबसे प्रॉपर तरीके से ब्रेकिंग आपकी लगेगी, फट से रुकेगी, पर तब भी, भी स्किड नहीं करेगी, क्योंकि ग्रिप की आपको ज़रूरत होती है और एबीएस का काम यही है कि आपके एक्सीडेंट्स को बचा ले। यहाँ पे 5 स्पीड का गियर बॉक्स मिल जाएगा। सस्पेंशन रियर में मोनो शॉक सस्पेंशन दिए गए हैं, फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोर्क आ जाता है। टॉप स्पीड की बात करता हूँ तो 114 किलोमीटर पर आवर अगर आप इसका स्पोर्ट मोड देखेंगे उसमें मिलेगी, अर्बन रेन में मिल जाएगी आपको 103 किलोमीटर पर आवर की। अब बात आती है इसके माइलेज की और इसके प्राइस की और किसे इस बाइक को परचेस करना चाहिए। तो देखिए, अगर आप इसको स्पोर्ट्स या अर्बन मोड में चलाएंगे तो आपको आराम से ये 45 से 50 तक का माइलेज किसी भी हाल में देने वाली है, चाहे जैसे राइड कीजिए। और अगर आप इसको स्पोर्ट्स मोड में राइड करेंगे फिर भी ये आपको 40 टू 45 के आसपास माइलेज देगी, डिपेंड करता है आप कैसे राइड करते हैं। हालांकि अगर आप बहुत ज़्यादा रफ राइड करेंगे, हार्श राइड करेंगे, फिर भी आपको 40 से कम चांसेस हैं, 38 40 इससे तो नीचे आपकी नहीं देने वाली है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके प्राइसिंग की। तो इसके अलग-अलग वेरिएंट के हिसाब से इसकी प्राइसिंग भी अलग-अलग है। काफ़ी सारे वेरिएंट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। अगर मैं स्पेशल एडिशन की बात करता हूँ तो वो इसका top of the line variant है। तो यहाँ पे जो आपका दोस्तों ड्रम वेरिएंट है वो one lakh twenty one thousand seven ninety ex showroom है और जो डिस्क वेरिएंट है वो one lakh twenty five thousand two ninety rupees है। अगर आप ब्लूटूथ लेते हैं तो one lakh twenty eight thousand five ninety ex showroom. तो यहाँ पे स्पेशल एडिशन की जो ऑन रोड प्राइस मिलने वाली है close to one lakh sixty one thousand rupees के आसपास मिलेगी। और बेस वेरिएंट अगर आप इसका लेंगे जो कि ड्रम ब्रेक के साथ आता है, वहाँ पे आपको डिस्क नहीं मिलेगा, तो उसकी प्राइसिंग one lakh fifty one thousand four hundred sixty rupees के आसपास आएगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।